नमस्कार दोस्तों, टेक इन इलेक्टिक के फ्रेस और नहीं एपिसोड में आप सब का बहुत-बहुत सागते हैं प्रेले में जो वीडियो बनाया था उसमें आप लोग और पिक्सलेडी प्राइस को लेकि आप लोग बहुत सर ऐसे कमेंट आ हा रहा है जिसमें पिक्सलेडी का प्राइस थोरा सा जादा हुआ था उसमें आप लोग कह रहा है कि वह दोस्तों रुपे के ज़्धा डिफरेंस आपको दोस्तों से डाइसु रुपे में मार्केट चार से पांच मीटर मिल जाएगा पिक्सलेडी नाइन ट्वेंटीफाइव रुपे के क्वाज कंपोनेंट में आपको मिल जाएगा चलिए पैकेज को खोल लेते हैं यानि कि एड्रेसेवेल आड्जीवी एलेडी कुछ इस तरह से दिखते हैं हर एक इंडिवीजल पिक्सल का कोई भी कलर में आप बिंक करवा सकते हैं इससे ओपन करेंगे तो इसमें आपको इस तरह से कुछ लाइट देखने को मिलेगा यह वाटर प्रूपिंग है यह आपको 2 रुपे के आसपास मिल जाएगा यह 12 बोल्ट मे दिखा देता हो यह आपको 5 मीटर के आसपास बोल के आता है बाट एक चली में 4 मीटर ही होता है आप लाइन आपको 200 रुपे के आसपास मिल जाएगा को एक स्ट्रीप में 9 एलडी एक साथ देखने को मिलेगा यह ब्लू रेड ग्रीन ब्लू रेड ग्रीन वाटर प्रूपि बीच में आपको एक ग्रीन कलर को वायर देखने को मिलेगा एक कंट्रोल पीन हो पीछे भी आपको एक टेप देखने को मिलता है और इसके अंदर भी आपको टेप देखने को मिलता है चिपकाने के लिए पावर कनेट करने के लिए डायर अगर आप 5 वोल्ट से चलाएंगे तो यह चलने वाला नहीं है इसके लिए अलग से आपको खड़िदना होगा कंट्रोलर आप कोई भी वाइफाइट कंट्रोलर है वाइफाइफाइट की नाम से यहाँ पर आपको बी-सी कि इनकि प्लासफाइफ बोल्टेज पी यानि कि चार सेक्षन में है टोटल आपका टोटल है एक एक चो पीवान है यह आपको थाउजन टॉन्ट्वर एडी कंट्रोल कर सकते हैं आपको total 4000 LED इससे control हो सकता यह एक ground pin है यहाँ पर आपको VCC देखने को में लगा है पर ground आपको देना परेगा यह तो आप adapter से भी power supply दे सकते है यहाँ कि 5V से power supply करेंगे आप तो चाहे तो यहाँ पर भी दे सकते हैं यहाँ पर नहीं देंगे तो भी चलेगा कोई problem नहीं है दे आपको VCC और ground connect करना परेगा VCC है और जो ग्राउंड है यहाँ पर हम लोग connection कर लेते हैं Green color का LED जो है connect हो गया है यानि कि इसमें power आ रहा है तो चलिए अभी हम लोग pixel को connect करते हैं देखते है Pixel का जो इस side का pin है इसे हम लोग इसके adapter की साथ connect करेंगे अभी देखिए LED में function सुरू हो गया अब लोग देख सकते हैं अब किसी भी तरह से इसमें programming कर सकते हैं अभी देखिए इसमें हम लोग connection किस तरह से करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर सिंपल से adapter हैं यहाँ पर आपको arrow symbol देखने को मिलेगा दोनों arrow को जब मिलाना है दोनों आना को जब मिलाना है बस जो connection है और रेडी हो चुका है और remote control का अंदर आपको यहाँ पर एक इस ट्राइप का यह देखने को मिलेगा इससे अगर आप फटा देंगे तो remote काम करने लगेगा अभी मैं यहाँ पर 12V का power supply adapter से दे रहा हूं देखिए LED जो है चलने लगा अब दोनों में difference देख सकते हैं हर एक light में देखिए R, G, B इस तरह से काम कर रहे हैं अब लोग देख सकते हैं दोनों का अगर मैं compare करूं तो देख सकते दोनों का brightness में बहुत ज्यादा अंतर है मेरे पास अभी remote है आफ हो गया देखिए अभी कोई भी color में red, green, blue तो difference difference color में यहां से कर सकता हूं यह white है जो समझ में नहीं आई रहा है आप लोग को यहां पर चार mode दिया गया है फ्लास mode है यह स्टोग mode है इस दोनों में आप लोग को difference पता चल गया है इससे direct भी चला सकते हैं इसके लिए मेरे पास 12V का power supply है यहां पर जो black color है इसमें मेरे को VCC बाला पीन देना पड़े आपको green है चाहे तो आप इस तरह से भी जला सकते हैं इसके लिए controller का जरूरत नहीं पड़ता है अगर आपको इसको direct जलाना है इस case में आप इससे direct नहीं जला सकता है अगर आप direct connect भी करेंगे तो काम नहीं करेगा आपको दिखा रहा हूं यहां पर जो VCC है इससे हम लोग connect कर रहें देखिए एक दो LED सी काम करेगा आपको मैं light up करके दिखाता हम नहीं करेगा बिल्कुल भी तो आपको इसको जलाने के लिए control का मस जरूरत है controller का छोड़के इस तरह का RGB LED यानिकि ARGB LED को आप control नहीं कर सेबते इसे pixel LED कहते है इसका प्राइस रहेगा आपको 925 रुपी से उपर ही गिरेगा और यह 200-500 रुपे के अंदर आपको बहुत इजीली मिल जाएगा चार मीटेर के आसपस इसका लेंट जो रहता है पांच मीटर में डेता है इसमें आपको टोटल 300 LED देखने को मिलेगा यानि कि मीटर में 60 LED आता है चाहे तो इससे ज्यादा भी आप ले सकते हैं ओ भी मार्केट में आता है वाटर प्रूब की साथ भी आता है बट यह वाटर प्रूब नहीं है इसमें आपको SMD LED लगा हुआ है इसमें नॉर्मेल सा LED है जो बहुती सस्ता क्वालेडी कहता है इसी से कोई भी डिजाइन बना सकते कोई भी आर्ट बना के इसमें फिट कर सकते है यह वाई-फाई की थुरूब कनेक्ट होता है असा करता है अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक कर देना अगर इस तरह का वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा ठैंक यू भेरी झाल इस सबते है अगर आपको है जरूर का वीडियो आरे में नहाँ भूएबुना प्लीज वीडियो उन्हाँ जवर स्वेगार स्वेडियो